Hello everyone, welcome to Malik IAS YouTube channel. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो होने वाली है अबाउट द स्ट्रेस. हम सब की ज़िंदगी में स्ट्रेस है, हम सब किसी ना किसी दौर में इस स्ट्रेस को ज़रूर झेलते हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में झेलते हैं। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि यही जो स्ट्रेस है वो आपके लिए heartattack का एक बहुत बड़ा Major Risk Factor बन सकता है तो, और एक्चुअली बहुत सारी स्टडीज़ इस बात को क्लेम कर रही हैं कि heartattacks जो स्पेशली यंगस्टर्स के अंदर पिछले कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुए हैं, उसके पीछे one of the major factor is the stress level that we are facing in everyday life. अभी रिसेंटली न्यूज़ में आया था, the Tribune के एक आर्टिकल के रेफरेंस से मैं आपको समझाना चाहूँगा कि एक जो स्ट्रेस है वो कैसे एक बहुत ही सिग्निफिकेंट रिस्क फैक्टर है हमारे यंगस्टर्स के heartattack के पीछे, और इसके पीछे क्या-क्या सपोर्ट सिस्टम है, क्या इसको हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, कारण क्या है, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। जो आज के वीडियो में हम लोग मेजर पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। फर्स्ट विल टॉक अबाउट कि आखिर जो इंडिया और वेस्टर्न कंट्रीज के बीच में अगर हम बात करें नंबर ऑफ heartattacks जो पिछले कुछ टाइम से लगातार बढ़ते जा रहे हैं, उनके बारे में बात करेंगे, उनके स्टैटिस्टिक्स क्या कहते हैं इनके बारे में बात करेंगे। नॉर्मली क्या क्या कॉमन कॉजेज हैं heartattack के, मेडिकली किस किस चीज़ को Major Risk Factor माना जाता है, क्या कोविड वैक्सीन के ऊपर भी कोई कंट्रोवर्सी है, क्या कोविड वैक्सीन्स जो है वो भी रिस्पॉन्सिबल है इस increasing number of heartattack से, बहुत बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थियरीज इसके अराउंड आपको देखने को मिलेंगी। और क्यों स्ट्रेस एक मेजर फैक्टर है आपके हार्ट की कंडीशंस के लिए। हार्ट का सबसे वर्स्ट एनिमी जो है वो आपका स्ट्रेस माना जाता है, जिसके आ, मैं, मैं जानता हूं आप लोग मना करेंगे, लेकिन हम सब इसी स्ट्रेस के जंजाल में फंसे हुए हैं, ये बात भी सच है। कैसे मैनेज कर सकते हैं स्ट्रेस को और क्या है वे फॉरवर्ड, इसको आइए ज़रा आज की वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। सो, सबसे पहले जो हम जिस कॉन्टेक्स्ट के बारे में बात करेंगे, तो न्यूज़ जो आई है उसमें साफ तौर पे बताया गया है कि रिसेंटली जितनी भी आपकी जो डेथ हो रही है, रिसेंटली heartattacks जो हो रहे हैं यंगस्टर्स के, उसके अंदर एक स्पाइक देखा गया, एक सर्ज देखा गया है। नंबर ऑफ जो heartattack की जो कंप्लेंट्स है वो लगातार बढ़ती जा रही है। आम आदमी हो, सेलिब्रिटीज़ हो, सबके अंदर ये जो है लगातार आपका जो केसेस है वो बढ़े हैं। इसके पीछे बहुत सारे लोगों के अलग-अलग थियरीज हैं और ये जो फैक्टर है स्पेशली कोविड पेंडेमिक के बाद से ये ज़्यादा कॉमन फैक्टर हमारे सामने आए हैं कि भैया जो heartattack है वो यंगस्टर्स में पहले बहुत ज़्यादा यंगस्टर्स में प्रेवलेंट नहीं था, लेकिन अब जो स्पेसिफिकली जो आपकी एज ग्रुप है जो, और इस यंगस्टर में भी जो स्पेसिफिकली आपके 40 साल के, के उम्र के कम के लोग हैं, 40 से भी कम की उम्र के लोग हैं, उनमें heartattack की जो समस्या है वो एक चिंता की बात है। उसके पीछे कारणों के बारे, बारे में बात करेंगे, आखिर क्या-क्या चीज़ें हैं उसको समझते हैं। पर पहले एक छोटा सा कंपैरिजन आपके सामने करते हैं दोस्तों। कंपैरिजन है heartattack का, एक स्टैटिस्टिक्स है इंडिया और वेस्टर्न कंट्रीज का।
हम अक्सर कहते हैं कि वेस्टर्न लाइफस्टाइल जो है वो ख़राब है, जो वेस्टर्न लाइफस्टाइल है उसमें बहुत जंक फूड है, उसमें स्ट्रेस लेवल है, ओवर एम्बिशियस है, लाइफ साइकिल आपके बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होती है, मगर आंकड़े कुछ और कह रहे हैं। अगर आप बात करें फैक्ट्स एंड फिगर्स की, तो लगभग लगभग इंडिया के अंदर जो एक्यूट हार्ट अटैक्स हैं, 20% के आसपास एक्यूट हार्ट अटैक्स इंडिया में 40 साल से कम लोगों को हो रहे हैं। कितनी यंग एज है जो 20% हार्ट अटैक टोटल इंडिया में। और यहीं पे अगर आप कंपेयर करो वेस्टर्न पॉपुलेशन को, वहां पे 40 साल से कम उम्र के लोगों को अगर हार्ट अटैक की बात करें वो सिर्फ 5% है। हम 20% पे हैं, उनके 4 गुना ज़्यादा इंडिया में हार्ट अटैक की समस्या आ रही है। तो ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि भैया डेवलपिंग कंट्रीज में जो स्ट्रेस लेवल है, जो बाकी कंडीशंस हैं वो इतनी अच्छी नहीं है। लाइफस्टाइल हमारा उतना भी हेल्दी नहीं है जितना हेल्दी हम लोग क्लेम करते हैं। बहुत सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स ने ये बात को क्लेम किया है कि इंडिया में 20 से 25% लोग जो, जो हार्ट अटैक से मरते हैं उनकी उम्र 40 साल से कम है। 40% के आसपास जो यंगस्टर्स हैं उनको हार्ट अटैक आता है, स्पेसिफिकली वो यंगस्टर जिनके कहीं ना कहीं कभी ना कभी जिनकी टोबैको कंजम्पशन की हिस्ट्री रही है। तो टोबैको एक बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है। तो अगर आप में से कोई भी इंसान अगर इस, इस टोबैको के जाल में है तो प्लीज़ इससे बाहर निकलिएगा। In fact Indian heart association ये क्लेम करती है कि 50% के आसपास जो हार्ट अटैक्स है इंडिया में वो 50 साल की उम्र तक होते हैं। मतलब सोचिए ये जो पर्टिकुलर कैटेगरी है 40 टू 50, ये तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रिस्क कैटेगरी में आती है ये पर्टिकुलर एज ग्रुप। और इसी एज ग्रुप में भी अब हमारे इंडिया में नंबर ऑफ हार्ट अटैक्स बढ़ते जा रहे हैं। तो ये तो बात हुई आपके फैक्ट्स एंड फिगर्स की। अगर मैं कॉमन कॉजेज की बात करूं, इन जनरल बात करके देखें तो भैया आखिर <clears throat> क्या कारण है, किस किस वजह से हार्ट अटैक हो रहे हैं, अगर इनके नॉर्मल कारण हम जानें तो जो सबसे मोस्ट कॉमन कॉज है, अ, सडन डेथ का हार्ट अटैक के केस में, हार्ट अटैक भी कई टाइप के अलग-अलग कैटेगरीज हैं, तो जो सबसे कॉमन कॉज निकल के आ रहा है यंगस्टर्स के अंदर वो है एक्यूट मायोकार्डियल इन्फार, इन्फार, इन्फार्क्शन, एक्यूट हार्ट अटैक जिसको बोला जाता है मेडिकल टर्म्स में इसको एएमआई बोलते हैं, नॉर्मल हम, हम लोग एक्यूट हार्ट अटैक बोलते हैं। और इसके पीछे जो स्मोकिंग है, smoking is considered to be the most important risk factor जो यंगस्टर्स के अंदर हार्ट अटैक को बढ़ा रहा है। तो इसमें बिल्कुल साफ तौर पे जो टोबैको कंजम्पशन है वो तो आपके लिए 110% एट रिस्क फैक्टर है दोस्तों। स्मोकिंग और टोबैको कंजम्पशन के अलावा और भी कई अदर रिस्क फैक्टर हैं हार्ट अटैक के पीछे जो कंट्रीब्यूट करते हैं। इसमें आप देखोगे जो लोग बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंजम्पशन करते हैं या जिनके जो, जो ऑलरेडी डायबिटीज़ से पीड़ित लोग हैं, जो डायबिटिक पेशेंट हैं, उनके अंदर हार्ट अटैक की चांसेस और ज़्यादा इंक्रीज होते हैं, या जिनके अंदर हाइपरटेंशन का इशू है, हाई कोलेस्ट्रॉल जिनके, जिनकी हिस्ट्री है, जिनके अंदर हाई कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम है, वो भी आपके हार्ट अटैक उनमें होने के चांसेस ज़्यादा हैं। या किसी ना किसी तरह का कोई सब्सटेंस अब्यूज़ करते हैं, कोई ड्रग्स वगैरह लेते हैं किसी ना किसी तरह की, या फिर बहुत ज़्यादा जो लोग जंक फूड खाते हैं, और ख़ास तौर पे विमेन के केस में अगर वो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल करती हैं, ये सारे मेजर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं आपके यंगस्टर्स के अंदर हार्ट अटैक के।
अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में आते हो, किसी भी कैटेगरी में फॉलो करते हो, तो I think आपके लिए वेकअप कॉल है। आपको समझना चाहिए, आपका दिल आपसे कुछ कह रहा है, आपका दिल कह रहा है कि भैया मेरे को जीने दो, बस ये सब चीज़ें अब बस, इन सब चीज़ों से अपने आप को दूर रखना है। अब यहाँ पे आता है कोविड वाला एंगल। क्या सच में कोविड वैक्सीन का कोई लेना देना है इस नंबर ऑफ heartattack के इंक्रीज से? देखिए, वैसे तो दोस्तों कोई साइंटिफिक डेटा हमारे पास नहीं है जिसके बेसिस पे हम सीधा-सीधा कोविड वैक्सीन को ब्लेम कर पाएं, ऐसा कोई साइंटिफिक डेटा तो फिलहाल नहीं है। हालांकि कई सारी स्टडीज इस पे पब्लिश हुई हैं जहां पे ये पाया गया है कि स्पेशली वो कोविड वैक्सीन जिसमें मैसेंजर आरएनए का इस्तेमाल हुआ था, एमआरएनए जो वैक्सीन थी, तो मैसेंजर आरएनए के बेस पे जितनी भी कोविड वैक्सीन थी, जिन लोगों ने उसका यूज किया है उनको एक हायर रिस्क है कार्डियोवास्कुलर कॉम्प्लिकेशंस का। ये एटलीस्ट ऑफिशियल कोई साइंटिफिक डेटा नहीं है, मगर डेटा के अंदर ये बात निकल के सामने आई है। मगर आपको चिंता करने की बात नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। इंडिया में कोई भी वैक्सीन ऐसी नहीं है जिसमें मैसेंजर आरएनए का इस्तेमाल हुआ है। ये बाहर वेस्टर्न कंट्रीज में यूज हुआ है, इंडिया में इस टेक्नोलॉजी वाली कोविड वैक्सीन हमने नहीं यूज करी है। तो पहले तो ये फिगर को, इस फैक्टर को बाहर निकाल दीजिए कि भैया कोविड वैक्सीन हमने लगवाई थी, हमने कोविशील्ड लगवाई, कोवैक्सीन लगवाई और हमें heartattack हो रहा है। इंडिया में एटलीस्ट मैसेंजर आरएनए का इस्तेमाल नहीं हुआ, तो हम इसको साइड रखते हैं कोविड वाले फैक्टर को। हालांकि ये ज़रूर है कि Indian Council of Medical Research जो आईसीएमआर है, उसने इस बात को लेकर के ज़रूर अपनी बात रखी थी कि जिन लोगों, जिन, जो भी लोग जो हैं कोविड के टाइम पे या कोविड रिलेटेड जिनका हॉस्पिटलाइजेशन करना पड़ा था, जो जिनका दाखिला हुआ था उस टाइम पे, कोविड टाइम पे जितने लोग हॉस्पिटलाइज हुए थे, उनके अंदर एक हाई रिस्क heartattack या किसी ना किसी वजह से सडन डेथ है, क्योंकि अल्टीमेटली उनकी इम्यूनिटी पर असर पड़ा होगा। उस टाइम पे इतना इन्फेक्शन था, इतना ज़्यादा उस टाइम पे इम्यूनिटी लोगों की डाउन हुई है, लेकिन उसका डायरेक्टली कोविड वैक्सीन से संबंध है ऐसा कोई क्लेम, कोई साइंटिफिक डेटा हमारे पास नहीं है दोस्तों, ठीक है। साथ ही साथ में अब आती है स्ट्रेस की बात। <clears throat> जो लोग हम लोग बात कर रहे थे भैया कि स्ट्रेस आखिरकार क्या रोल प्ले करता है और सबसे powerful, one of the most powerful factor को स्ट्रेस क्यों माना गया है, इसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट में साफ तौर पे हाईलाइट किया गया है कि हम सबकी लाइफ में जो स्ट्रेस का लेवल है, that is actually the worst enemy of your heart, and it is very much possible कि जो हम सब लोगों की लाइफ में जो ये साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है, ये इस कोविड पेंडेमिक के बाद जाहिर तौर पे बढ़ा है। यहाँ पे कोविड का एंगल निकल के आएगा कि कोविड के बाद ही अचानक से इतने ज़्यादा heartattack के केसेस क्यों हुए, because आप जानते हैं कि कोविड पेंडेमिक में सबकी लाइफ इंपैक्ट हुई है। कितने लोग हैं जिनका जॉब लॉस हुआ कोविड के बाद, कितने लोगों के के साथ, अ, फाइनेंशियल प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है। तो कोविड पेंडेमिक की वजह से जो एक मेजर बम्प आया है हम सबकी लाइफ में, इकोनॉमिकली, सोशली, वो जो एक कोविड पेंडेमिक का दौर था, डेढ़ दो साल का जो पैच था, उसमें जाहिर सी बात है हम सबकी ज़िंदगी में किसी न किसी फॉर्म में ये साइकोलॉजिकल स्ट्रेस बढ़ा है और इसी वजह से कोविड एक फैक्टर है, लेकिन डायरेक्ट वैक्सीन फैक्टर नहीं है। कोविड की वजह से स्ट्रेस लेवल लोगों का इंक्रीज हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप और हम इस बात को बहुत बेहद तरीके से जानते हैं। आज के टाइम पे ये मेडिकली ये बात सामने रखी गई है, मेडिकली ये बात बताई गई है that people who are worried losing their job, सबसे ज़्यादा जो फाइनेंशियल सिक्योरिटी का प्रॉब्लम है, आज कम से कम वो लोग जो अपनी जॉब को लेके स्ट्रेस में है या अपने काम को लेके स्ट्रेस में है, जिनके यहाँ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का इशू है, मेडिकली ये देखा गया है कि those people are 20% more vulnerable to the heart attacks. ऐसे लोगों को 20% heartattack आने के ज़्यादा चांसेस हैं जो अपने वर्क की वजह से, प्रोफेशन की वजह से जो हमेशा स्ट्रेस में रहते हैं, उनके 20% heartattack आने के चांसेस ज़्यादा हैं। इसके अलावा स्ट्रेस आपको कई तरह से नेगेटिव इंपैक्ट डालता है। जो स्ट्रेस आपके अंदर हार्मोनल चेंजेस करेगा वो तो आपको नुकसान करेगा ही, मगर आप जानते हो कि स्ट्रेस के साथ में और कई साथ में जो बैड हैबिट है वो भी आपकी आती है। स्ट्रेस हमेशा एक इंसान के अंदर अनहेल्दी हैबिट्स को जन्म देगा। जो लोग बहुत स्ट्रेस में है, हो सकता है वो लोग स्मोकिंग करना स्टार्ट करें, जो थोड़ा बहुत स्मोक करते हैं वो ज़्यादा स्मोक करना स्टार्ट करें, और सबको बहाना मिल जाता है फिर भैया हम तो स्ट्रेस रिलीज कर रहे हैं। तो स्मोकिंग, और बहुत सारे लोग जो है स्ट्रेस में आके खाना खाते हैं, स्ट्रेस ईटिंग बोलते हैं ना कि स्ट्रेस है समझ में नहीं आ रहा, पहले कुछ खाऊंगा फिर काम शुरू करूंगा। तो बहुत ज़्यादा बार देखा गया है कि लोग जंक फूड ज़्यादा खाना स्टार्ट करते हैं और इस स्ट्रेस की वजह से आपका जो स्लीपिंग पैटर्न है वो भी डिस्टर्ब होता है, लैक ऑफ स्लीप को भी जन्म देता है ये स्ट्रेस। अब आप सोच के देखिए, आप स्मोक कर रहे हैं, खाना गलत खा रहे हैं, सोते टाइम से नहीं है, सारा दिन टेंशन में रहते हैं, भैया heartattack फिर क्या मेरे को होएगा? heartattack फिर किसको होएगा? heartattack आप लोगों को होगा जो इस बात से ये, ये इस बात से वार्निंग नहीं ले रहे हैं आप लोग, है ना। तो और ये और उसके पीछे ना कई सारे ट्रिगरिंग फैक्टर हैं। स्ट्रेस भी कोई एक दिन में ट्रिगर नहीं होता, स्ट्रेस के पीछे भी कई सारे मेजर ट्रिगरिंग फैक्टर्स हैं जिनको मेडिकली प्रूव करने की कोशिश की गई है। स्पेशली वो लोग जो हमेशा एक हेक्टिक वर्क शेड्यूल में रहते हैं, उनको अपने लिए कहाँ वक्त मिलता है, उनको लिए उनके पास हंसने का वक्त नहीं है, दो, दो घड़ी अपने लोगों के साथ बैठने का वक्त नहीं है, वो, वो हमेशा एकदम वर्क और उसमें इतने उलझे रहते हैं। और ऐसे नौकरियां जो बहुत टारगेट ड्रिवन जॉब्स हैं, हमेशा आपकी गर्दन लटकी रहती है कि इतना टारगेट अचीव नहीं किया तो पैसा नहीं मिलेगा, एक जॉब इनसिक्योरिटी 24 घंटे आपके मन में है। ये सब ट्रिगरिंग फैक्टर्स हैं जो आपकी लाइफ में स्ट्रेस को इंट्रोड्यूस करते हैं। और साइंटिफिकली ये बात को प्रूव किया गया है कि जो आपका स्ट्रेस है वो आपकी हार्ट की हेल्थ पे सबसे ज़्यादा असर देता है। बाकी सारी चीज़ें एक तरफ, अकेला स्ट्रेस काफ़ी है आपकी हार्ट की स्माइल को छीनने के लिए।
और उसके पीछे भी मेडिकल एक रीजन है दोस्तों। एक्चुअली जब आप, जब भी आपकी बॉडी में स्ट्रेस आपको अनुभव होता है, जब भी स्ट्रेस कंडीशंस होती हैं, स्ट्रेस हमेशा प्रोड्यूस करता है आपके अंदर एक न्यूरो एंडोक्राइन एक्टिवेशन। ये एक क्या चीज़ है दोस्तों? ये कुछ ऐसे केमिकल्स हैं जो आपकी बॉडी में प्रोड्यूस होते हैं, आपकी बॉडी में कुछ अलग टाइप के हार्मोन्स रिलीज किए करते हैं। जैसी बॉडी में स्ट्रेस हुआ, आपका न्यूरो एंडोक्राइन एक्टिवेशन स्टार्ट हुआ, जिसकी वजह से आपके शरीर में ये दो सबसे खतरनाक चीजें प्रोड्यूस होती हैं। एक का नाम है कॉर्टिसोल और दूसरे का नाम है कैटेकोलामाइन। ये दो चीजें आपकी बॉडी में सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस की वजह से एक्टिवेट हो जाती हैं। और ये जो दोनों चीजें हैं that increase plasma pro inflammatory cytokines और प्रोथ्रोम्बोटिक एंड इम्यून सिस्टम का एक्टिवेशन होता है, जिस वजह से आपकी बॉडी पे सभी तरह के नेगेटिव इंपैक्ट्स आते हैं। तो देखिए जो स्ट्रेस है आपकी बॉडी में वो किस तरह से साइंटिफिकली आपकी बॉडी को इंपैक्ट कर रहा है, आपकी हार्ट को, अ, जो है इंपैक्ट डाल रहा है। साथ ही साथ में जैसे ही आपके अंदर ये सारे चेंजेस होंगे, ये सारे केमिकल्स आपकी बॉडी में, अ, आपके ब्रेन से रिलीज होंगे, इसके बाद आपके सिर्फ एक स्ट्रेस की वजह से आपका हार्ट रेट बढ़ेगा, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, आपके अंदर माइकोकार्डियल ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट भी इंक्रीज हो जाएगी। और ये जो पूरा प्रोसेस है it will ultimately lead to many kinds of rupture. हो सकता है कहीं ना कहीं कोई ना कोई आर्टरी में ब्लॉकेज हो जाए, कहीं ना कहीं किसी वेन्स में ब्लॉकेज हो जाए, and it will lead to very acute heartattack. तो अपने आप में जो मेंटल स्ट्रेस है it may also result in a kind of coronary artery spasm, या आपको किसी ना किसी तरह का वासो कॉन्स्ट्रिक्शन भी हो सकता है जो अल्टीमेटली आपके ब्लड फ्लो को कॉम्प्रोमाइज करेगा और आपको ज्यादा वल्नरेबल बना देगा हार्ट अटैक के लिए। तो आपके सामने अब सारे केसेस हैं, मेडिकल आपके सामने स्टडीज आपके सामने हैं। तो देखिए स्ट्रेस आपका कितना बड़ा दुश्मन है दोस्तों। हमारे ब्रेन में ये स्ट्रेस आता कहाँ से, स्ट्रेस रिलीज कहाँ से होता है? देखिए हमारे ब्रेन के अलग-अलग बॉडी पार्ट्स हैं, हमारे ब्रेन के अलग-अलग पार्ट्स हैं। तो हमारे, हमारे ब्रेन में एक पार्ट होता है जिसको बोलते हैं एमिगडाला। तो हमारी बॉडी का जो हमारे ब्रेन का ये पर्टिकुलर पार्ट जो आप देख रहे हैं, येलो कलर का ये पार्ट देखिएगा, ये छोटा सा पार्ट है एमिगडाला, लेकिन यही है आपकी लाइफ में जो स्ट्रेस को एक्टिवेट करता है। ये सबसे खतरनाक चीज है हमारी बॉडी में स्ट्रेस एक्टिवेट करने के लिए। और जब भी आपके बॉडी में स्ट्रेस होगा इसी की एक्टिविटी बढ़ जाती है, ये सुपर एक्टिव हो जाता है और सुपर एक्टिव होने के बाद सारे वो खराब जो केमिकल्स हैं वो बॉडी में आपके रिलीज करता है। जैसे आपकी लाइफ में स्ट्रेस होगा, यही एमिगडाला जो है आपके न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम को एक्टिवेट करेगा और वो केमिकल प्रोड्यूस करेगा जो आपकी बॉडी में नहीं होने चाहिए थे नॉर्मल कंडीशंस के अंदर। अब हम सब जानते हैं कि स्ट्रेस जो है it now it has become a part of our life, we know it very well. और ये आज का जो, और थोड़ा बहुत स्ट्रेस की अगर हम बात करें तो ठीक है, थोड़ा बहुत स्ट्रेस सबकी लाइफ में है, थोड़ा बहुत स्ट्रेस होना भी चाहिए। अगर आपकी लाइफ में बिल्कुल स्ट्रेस नहीं है, आप बिल्कुल ही कुछ नहीं कर रहे हैं, तो that actually shows that you are not active in your life, है ना। थोड़ा बहुत स्ट्रेस होता है, that actually makes you work harder. थोड़ा स्ट्रेस होगा, आप ज़्यादा काम करेंगे, अच्छा काम करेंगे, अपने करियर में एडवांस काम करेंगे। आप एग्जाम का एग्जाम्पल लीजिए, आप बोलोगे सर स्ट्रेस नहीं है, अरे जब तक यूपीएससी एग्जाम क्या है या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का स्ट्रेस नहीं होगा तो आप परफॉर्म कैसे करोगे, है ना। अगर आपका, अगर आप कोई मैच कर रहे हैं, कोई स्पोर्ट्स की बात करें, जब तक प्लेयर के ऊपर थोड़ा स्ट्रेस आएगा, थोड़ा कंडीशंस टाइट होंगी, तभी उसकी परफॉर्मेंस बेटर होगी। तो ठीक है, थोड़ा बहुत stress is okay, fine, no problem. लेकिन जो बाकी का जो स्ट्रेस है, आपके जॉब के रिलेटेड या जॉब लॉस के रिलेटेड, आपके, अ, मैरिज लाइफ या किसी पर्सनल वजह से आपकी लाइफ में ये वाले जो काम और पर्सनल लाइफ के बाकी जो स्ट्रेस हैं, ये एक्चुअली आपकी मेंटल स्टेबिलिटी को इम्पैक्ट करते हैं दोस्तों। और देखा गया है वो लोग जिनके अंदर सीरियस कार्डियक प्रॉब्लम्स आती हैं, वो खास तौर पे उन लोगों को ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं जो अपने काम में और अपने घर पे खुश नहीं है, जिनके पास एक स्ट्रॉन्ग फैमिली सोशल सपोर्ट नहीं है, वो लोग एक्चुअली में इस तरह की बीमारियों को ज़्यादा बुलावा देते हैं। तो आपके बहुत ज़रूरी है आपके पास एक अच्छा परिवार, हंसता खेलता परिवार आपके पास हो, आपके पास कोई ना कोई वजह होनी चाहिए दिन में हंसने की। दिन में 10 बार हंसो, 5 बार हंसो, मगर किसी को देख के हंसना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। और इसके लिए, और ये, ये तो एक लाइफस्टाइल चेंज वाली बात है, स्ट्रेस हमारी लाइफ का पार्ट है और रहेगा। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप स्ट्रेस फ्री जोन में चले जाओगे, वो तो फिर एक अलग ही जोन है भैया, वहाँ तक तो पता नहीं कौन पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा। लेकिन कम से कम आप अपने लाइफ के स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हो, राइट। आप स्मोकिंग, अ, अवॉइड कर सकते हो, अनहेल्दी डाइट को अवॉइड करो, और सबसे इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पे फिजिकल वर्कआउट का। थोड़ा बहुत अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हो, एक्चुअली साइंटिफिकली ये बात को कहा गया है कि जो रेगुलर एक्सरसाइजेज हैं वो एक्चुअली आपके स्ट्रेस लेवल को बेटर मैनेज करती है। आप थोड़ा फिजिकल वर्कआउट करेंगे, आप नेगेटिविटी से आप दूर रहेंगे, आपकी लाइफ में स्ट्रेस बेटर तरीके से मैनेज होगा। अब स्ट्रेस मैनेज करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि एक फॉर्मूला बता देंगे वो सब पे काम करेगा, ऐसा भी नहीं है दोस्तों। अल्टीमेटली स्ट्रेस मैनेज करने के लिए बहुत ज़रूरी है आपके पास एक सपोर्टिव फैमिली हो, आपके दोस्त हो, आपका अच्छा सोशल सिस्टम हो। एक्सरसाइज करना इज इंपॉर्टेंट, रेगुलर आप अपने स्ट्रेस को मैनेज करेंगे, क्योंकि स्ट्रेस आया भी एक दिन में नहीं है, जाएगा भी एक दिन में नहीं जाएगा। लेकिन आप कम से कम अपने बॉडी को, अपने एनवायरनमेंट को कंट्रोल करें, अच्छे लोगों के बीच में बैठें, पॉजिटिव लोगों के बीच में बैठें। याद रखिएगा, जान है तो जहान है, जब तक हम हैं तब तक ये पूरा कारवां है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है कि आप सब कुछ करने के चक्कर में अपनी सेहत ही खराब कर लो, that make no sense. Aerobic exercises, yoga, meditation, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके माइंड को रिलैक्स करने की और स्ट्रेंथन करने की। स्ट्रेस आएगा लाइफ में, अपने आप को इतना मजबूत, इतना, इतना स्ट्रांग बनाओ, इतना पॉजिटिव बनाओ, आप उस स्ट्रेस को मैनेज करोगे। मैंने कभी नहीं, मैं कभी नहीं कहता कि स्ट्रेस खत्म हो जाएगा, लेकिन नहीं, आप लाइफ के लिए कम से कम पॉजिटिव एटीट्यूड आप लेकर के आओ। और एक, एक आजकल के टाइम पे एक चीज़ और देखी गई है, सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अपनी बात को, अपनी मेंटल हेल्थ, उन लोगों की मेंटल हेल्थ अच्छी रहेगी जो कम से कम अपनी बात को किसी को बोल पाते हैं। बहुत ज़रूरी है आप अपने दिल के अंदर जो भी चीज़ें हैं, अच्छी बुरी, कम से कम शेयर कीजिए। अगर आप अपने थॉट, अपनी फीलिंग्स को टाइम से शेयर नहीं करेंगे, सच में आपके अंदर की इनर हीलिंग कभी नहीं होगी। और अगर आपके मन में अगर आपकी बातें रह गई, आपकी चीज़ें मन में रह गई, तो वो फिर आपके पूरे लाइफ की बैंड बजा देगी, वो आपके पूरे मेंटल हेल्थ सेटअप को ख़राब कर देगी। ठीक है, हमें लगता है कि हम बहुत स्ट्रांग हैं, हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, पर भैया we are social animal, we actually need someone. हमें चाहिए कोई ना कोई, हमें ज़रूर चाहिए लाइफ में जिसके साथ हम अपने, और ये, ये कोई कमज़ोरी नहीं है, अपनी बातों को रखना तो बहुत मजबूती का काम है। कितने कम लोग हैं जो अपनी बातों को, अपने विचारों को, अपने दिल की बात किसी को बोल पाते हैं। ये तो, ये तो ब्लेसिंग है अगर आपके पास कोई लाइफ में ऐसा इंसान है जिसके साथ अपनी बात आप शेयर कर सके। और सब लोग अपना अपना एक स्ट्रेस बस्टर ढूंढिए। आप कोई भी काम करते हैं, सारा दिन आप जॉब करते हैं, पढ़ाई करते हैं, कुछ भी करते हैं, सबकी लाइफ में स्ट्रेस होगा, अपना स्ट्रेस बस्टर ढूंढिए। कुछ लोगों को मूवी देख के अच्छा लगेगा, कुछ को अच्छा खाना खाने से अच्छा लगेगा, कुछ लोग वॉक करके स्ट्रेस मैनेज करेंगे, किसी को गाना सुनना पसंद है, किसी को बुक रीडिंग पसंद है। कुछ भी कीजिए, अपना अपना स्ट्रेस बस्टर ढूंढिए, बहुत ज़रूरी है। ये प्रॉब्लम इसीलिए भी ज़्यादा बढ़ रही है और स्पेशली यंगस्टर्स में इसलिए प्रॉब्लम बढ़ रही है। आज हमारे यहाँ पे न्यूक्लियर फैमिली का कल्चर है। पहले पुराने ज़मानों में लोग अपने परिवार के साथ रहते थे तो ज़्यादा ज़्यादा डिप्रेशन वगैरह का केस नहीं होता था, बिकॉज लोग आपके पास हमेशा होते थे, आपके पास एक सोशल सपोर्ट था। अब न्यूक्लियर फैमिलीज़ का ट्रेंड है, न्यूक्लियर फैमिली से जो आपकी ट्रेडिशनल सपोर्ट है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है। यही एक सबसे बड़ा कारण है कि लोग जो है डिप्रेशन में, इंसोम्निया में ज़्यादा जा रहे हैं। तो you always need your family to be around. परिवार से बड़ी दवाई कुछ नहीं है, परिवार से बड़ा गम भी कुछ नहीं है, ये भी बात सही है, लेकिन परिवार से बड़ी दवाई भी कुछ नहीं है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। जिसके पास अच्छा परिवार है, जिसके पास आपके घर में शांति है, लोग एक दूसरे से प्यार करते हैं, वहाँ पे स्ट्रेस आराम से मैनेज हो सकता है। और इसके अंदर सिर्फ एक पर्सनल लेवल नहीं, यहाँ पे कॉरपोरेट सेक्टर और जो बाकी जो प्राइवेट सेक्टर है उनका भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। आपको जितने भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको भी चाहिए कि भैया ये आपका जो कल्चर है, स्ट्रेस कल्चर को रिलीज करो, अपने एम्प्लॉय को थोड़ा स्ट्रेस से कम, थोड़ा स्ट्रेस से फ्री करो, क्योंकि प्राइवेट जॉब्स में एक्चुअली स्ट्रेस का लेवल कई गुना है compare to the government job. लोग क्यों सरकारी नौकरी पसंद करते हैं? सरकारी नौकरी में कंपैरेटिवली कम स्ट्रेस है, लेकिन प्राइवेट कंपनीज, प्राइवेट जॉब्स हमेशा टारगेट ओरिएंटेड है, cut to cut, neck throat competition आपका बना रहता है, राइट। तो यहाँ पे प्राइवेट कंपनीज और इनका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सरकार को भी चाहिए कि सरकार भी जो है ऐसे मैकेनिज्म बनाए, टाइम टाइम से ऐसे मैकेनिज्म बनाए जहाँ पे लोगों के मेंटल हेल्थ का केयर किया जाए, उनको सोशल सपोर्ट दिया जाए, खास तौर पे इस तरह के स्ट्रेसफुल पीरियड में ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपको हार्ट डिजीज़ को प्रिवेंट करना है, ऑफकोर्स आपको गवर्नमेंट को और भी बाकी चीज़ों पे काम करना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ हार्ट स्पेसिफिकली अलग से आप काम नहीं कर सकते, आपको पूरा एनवायरनमेंट हेल्दी बनाना पड़ेगा।
ज़रूरत है भारत में और हम सबके घर के आसपास सैनिटेशन अच्छा हो, पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट हो, आप सबको सेफ ड्रिंकिंग वाटर मिले। जब पूरा एनवायरनमेंट आपका क्लीन होगा तो आपका लाइफस्टाइल भी जाहिर सी बात है क्लीन होगा, बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ के बारे में बात कीजिए, मेंटल हेल्थ के बारे में बात कीजिए। लोग अपने स्ट्रेस लेवल को बयां करें, अपने स्ट्रेस, जब तक आप अपने दुख को बताएंगे नहीं वो दुख कम नहीं होगा, वो दब जाएगा मगर बयां नहीं होगा। अगर मन हल्का करना है तो उसके बारे में एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। यंगस्टर्स को इस बारे में बताया जाए, उनको एजुकेट किया जाए कि क्यों ज़रूरी है हेल्दी लाइफस्टाइल, क्यों ज़रूरी है रेगुलर वर्कआउट करना, अच्छी सोचना, अच्छा काम करना, स्मोकिंग अल्कोहल से दूर रहना क्यों ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और कोई इंसान अगर किसी भी स्टेज पे कोई इंसान को लगता है कि यार मैं किसी तरह के स्ट्रेस से गुजर रहा हूँ, कोई डिप्रेशन मेरे अंदर आ रहा है, तो प्लीज़ मेडिकल हेल्प लीजिए। इस बात में कोई शर्म नहीं है। ये भी दिमाग भी हमारे बॉडी का एक पार्ट है दोस्त, इस दिमाग का ख्याल रखना भी आपकी जिम्मेदारी है। तो कोशिश कीजिए, अगर कहीं पे किसी वक्त लगता है कि मेडिकल एडवाइस की ज़रूरत है, मेडिकल सपोर्ट चाहिए, इसमें शर्माना नहीं है, please go get yourself checked. Mental health रहेगी तो बाकी शरीर भी चलता रहेगा। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसके बारे में हमने बात करी। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको, अम, ये आज का पूरा जो हमारा टॉपिक है वो पसंद आया। आपके क्या विचार हैं, आपका क्या फीडबैक है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। ऐसा बहुत सारा कंटेंट हमारे YouTube चैनल पे आता रहेगा, तो जाहिर सी बात है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, God bless you. मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।